नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है और पेश है इस वक्त राजस्थान की बड़ी खबरें। राजस्थान सरकार के जन अनुशासन पखवाड़े की गाइडलाइन के तहत वे शिक्षक वर्क फ्रॉम होम कर सकेंगे जिन्हें कोविड में कोई जिम्मेदारी नहीं दी गई। इन शिक्षकों को मुख्यालय पर रहना जरूर होगा। इन शिक्षा कर्मियों को मोबाइल फोन चालू रखना होगा तथा निर्देशों की पालना के लिए तैयार रहना होगा। कोविड निगरानी समिति में कार्यरत संस्था प्रधान कार्यालय में उपस्थित रहकर दायित्वों की पालना करेंगे। जिन शिक्षकों की कोविड के तहत अनिवार्य में ड्यूटी नहीं लगी, वे घर से ही परीक्षा परिणाम निर्माण तथा स्माइल कार्यक्रम के तहत विद्यार्थियों के अध्ययन के लिए उनके संपर्क में रहेंगे। मंडल, जिला और ब्लॉक स्तर के कार्यालय अध्यक्ष अपने जिले, उपखंड और ब्लॉक के प्रशासनिक कार्यालय से समन्वय कर कोविड के संबंध में दायित्वों का क्रियान्वयन करेंगे। कांग्रेस की ओर से राजस्थान भर में ब्लॉक और नगर स्तर पर कोरोना सहायता केंद्र खोले जाएंगे। पार्टी प्रदेशाध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा ने इस संबंध में कार्यकर्ताओं को निर्देश जारी किए हैं। डोटासरा ने आज ट्वीट करके यह जानकारी दी। डोटासरा ने ट्वीट में कहा कि कोरोना की संकट की घड़ी में प्रदेश के समस्त कांग्रेस जन सभी ब्लॉक व नगर स्तर पर कोरोना सहायता केंद्र संचालित करें एवं निकटवर्ती सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र या सरकारी डिस्पेंसरी से समन्वय बनाकर कोरोना रोगी एवं उनके परिजनों की सहायतार्थ सेवा भाव से जुट जाएं। जयपुर में राज्य मानवाधिकार आयोग का कार्यालय 24 अप्रैल तक बंद रहेगा। कोरोना के कारण यह कदम उठाया गया है और इस दौरान आज से आयोग में वर्चुअल सुनवाई की जाएगी और सभी शिकायतें ईमेल पर ली जाएंगी। भारत के रईस कोरोना वैक्सीन लगवाने के लिए चार्टर्ड फ्लाइट से दुबई जा रहे हैं और इसके लिए 55 लाख रुपए तक खर्च रहे हैं। ये लोग वहां पर फाइजर की वैक्सीन को तरजीह दे रहे हैं, जबकि यूएई में एस्ट्राजेनेका और साइनोफार्म की वैक्सीन भी उपलब्ध है। यूएई में 40 साल और उससे अधिक उम्र के लोगों को मुफ्त में वैक्सीन लगाई जा रही है। दुबई का रेजिडेंट वीजा रखने वाले अमीर भारतीय कोरोना वैक्सीन लगवाने के लिए दुबई का रुख कर रहे हैं। जन अनुशासन पखवाड़ा की अजमेर में सोमवार सुबह में धज्जियां उड़ती दिखाई दे रही है। सरकार के आदेशों को धत्ता बताते हुए लोग सड़कों पर वाहन दौड़ा रहे हैं। जगह जगह फल सब्जी के ठेलों पर खुलेआम खरीदारी करने में जुटे हैं। लोगों को कर्फ्यू की कोई परवाह नहीं है। पुलिस और प्रशासन भी वीकेंड कर्फ्यू जैसी सख्ती करते नजर नहीं आए हैं। राज्य सरकार ने 3 मई तक कर्फ्यू लागू किया है और इसका शहर में सुबह से कोई असर नहीं दिखा। देश में तेजी से बढ़ते कोरोना संक्रमण के बीच एक बार फिर लॉकडाउन लगाए जाने की बात कही जा रही है। कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए गृह मंत्री अमित शाह ने कहा कि कोरोना की दूसरी लहर जिस तेजी से बढ़ रही है उस पर हमारी नजर बनी हुई है। उन्होंने कहा कि अगर राज्य सरकार को लगता है कि लॉकडाउन ही कोरोना की चैन तोड़ने का एकमात्र विकल्प है तो वह लॉकडाउन पर विचार कर सकते हैं। एक मीडिया चैनल से बातचीत करते हुए उन्होंने कहा कि सिर्फ भारत की नहीं, अन्य देशों में भी कोविड की नई लहर पहले से कई ज्यादा खतरनाक साबित हुई है। अजमेर के बड़लिया इंजीनियरिंग और महिला इंजीनियरिंग कॉलेज माखूपुरा को बीकानेर तकनीकी विश्वविद्यालय का संगठक कॉलेज बनाया जाएगा। इसको लेकर तकनीकी शिक्षा विभाग ने कॉलेज में स्टाफ, संपत्ति और 3 साल में कम प्रवेश वाली ब्रांच का ब्यौरा मांगा है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने 4 मार्च को बजट अभिभाषण में अजमेर के बड़लिया इंजीनियरिंग और महिला इंजीनियरिंग कॉलेज माखूपुरा को बीकानेर तकनीकी विश्वविद्यालय का संगठक कॉलेज बनाने की घोषणा की थी।
पाली जिले के बाली नगर स्थित एसबीआई के एटीएम में रुपए निकालने पहुंचे एक जने को चकमा देकर एटीएम बदलकर अलग अलग स्थानों से पचास हजार आठ सौ रुपए निकालने का मामला सामने आया है। पुलिस ने आरोपी का स्केच जारी किया। थाना प्रभारी बलबिंदर सिंह चारण ने बताया कि कोट बलियान निवासी भिकाराम देवासी ने रिपोर्ट दी कि 11 अप्रैल को एसबीआई के एटीएम पर गया और वहां आए एक व्यक्ति ने सहयोग की बात कर एटीएम बदलकर पिन देखकर पैसे नहीं निकलने की बात कहकर चला गया। प्रदेश भर में कोरोना का लगातार कहर बरपा रहा है और ऐसे में कोचिंग सिटी कोटा भी कोरोना की जद में और हर रोज पॉजिटिव रोगियों की तादाद में बढ़ोतरी हो रही है। संक्रमण की रोकथाम और इलाज के संसाधनों में बढ़ोतरी को लेकर मंत्री धारीवाल ने कोटा की कमान संभाल रखी है। अस्पतालों में भर्ती मरीजों को लगने वाले रेमडेसिविर इंजेक्शन की दवा या फिर ऑक्सीजन सिलेंडरों की व्यवस्था के साथ अस्पताल में पहुंचे रोगियों को माकूल इलाज मिले, इसको लेकर वह लगातार प्रयास कर रहे हैं। राजस्थान में कोरोना संक्रमण के आंकड़े लगातार बढ़ते जा रहे हैं। उदयपुर शहर में लगातार वीकेंड कर्फ्यू के बाद कोरोना संक्रमण के आंकड़ों में लगातार बढ़ोतरी हो रही है और वहीं जिला प्रशासन की बड़ी लापरवाही सामने आई है। पुलिस कांस्टेबल की भर्ती में आए अभ्यर्थियों के लिए बैठने, खाने और सोने तक की व्यवस्था नहीं की गई थी। दरअसल उदयपुर जिले के गांधी ग्राउंड में राजस्थान पुलिस कांस्टेबल की भर्ती चल रही है। सुजानगढ़ विधानसभा उपचुनाव में शनिवार को हुए मतदान में इस बार भी महिलाओं का प्रतिशत पुरुषों के मुकाबले अधिक रहा। इस बार जहां महिलाओं ने अट्ठावन दशमलव छह एक प्रतिशत मतदान किया, वहीं पुरुषों ने सत्तावन दशमलव आठ चार फीसदी वोट डाले। एक वोट ट्रांसजेंडर मतदाता ने भी डाला। अगर वर्ष 2018 में हुए विधानसभा के मतदान की बात करें तो उससे भी अधिक महिलाओं का प्रतिशत पुरुषों के मुकाबले अधिक था। इसमें महिलाओं ने तिहत्तर दशमलव पांच फीसदी वोट डाले थे और वहीं पुरुषों ने अड़सठ दशमलव चार मतदान किया था। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही और फिर हाजिर होंगे तमाम बड़ी खबरों के साथ।
SBT News के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। धन्यवाद।